Hello friends, welcome to our channel ICSE Easy Learn. So today we are going to do our chapter बड़े घर की बेटी and the author's name is Premchand. So first of all let's read something about Premchand and afterwards we are just going in detail with the story. So Hindi के उपन्यास सम्राट के नाम से विख्यात मुंशी प्रेमचंद का जन्म 31 जुलाई 1880 को वाराणसी के पास लम्ही नामक गांव में हुआ। ठीक है, तो हिंदी के उपन्यास सम्राट, सम्राट मीन्स राजा, सो उपन्यास के जो राजा हैं, ठीक है, उन सम्राट के नाम से दीक्षांत, दीक्षांत मीन्स उससे जाने, you know जाने, हम कह सकते हैं कि उससे जानने वाले हैं, ओके, मतलब कि उपन्यास सम्राट के नाम से हम उन्हें जानते हैं, किसको? मुंशी प्रेमचंद को। और इनका जन्म कब हुआ था? 31 जुलाई 1880। ठीक है, कहाँ पे हुआ था? वाराणसी को हम बनारस भी कहते हैं, हम उसको काशी भी कहते हैं, के पास एक लम्ही नामक गांव था, वहाँ पे उनका जन्म हुआ था। इनका वास्तविक नाम धनपत राय था। तो जो मुंशी प्रेमचंद है ये इनका पेन नेम था, means this name they have just devoted towards his writing, okay, but उनका जो रियल नाम था वो क्या था? धनपत राय, ओके। इनका बचपन आर्थिक संकटों में बीता। तो इनका जो बचपन था, चाइल्डहुड था, उस टाइम पे बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स इनकी फैमिली में। पिता की मृत्यु के बाद इन्हें प्राइमरी विद्यालय में शिक्षक की नौकरी करनी पड़ी। ठीक है, तो इनके जो फादर हैं उनकी डेथ हो गई थी, तो इस वजह से उन्होंने प्राइमरी जो विद्यालय है, ठीक है, जो छोटे बच्चों का जो विद्यालय होता है, वहाँ पे इन्होंने एक शिक्षक के तौर पर नौकरी की। ठीक है, नौकरी करते करते इन्होंने बीए की परीक्षा उत्तीर्ण की तथा अध्यापक से sub deputy inspector of schools के पद पर भी पहुँचे। बाद में इन्होंने नौकरी छोड़ दी और स्वतंत्र रूप से साहित्य सृजन में जुट गए। ठीक है, पहले ये प्राइमरी विद्यालय में शिक्षक थे, फिर उन्होंने बीए की डिग्री करने के बाद you know ये sub deputy inspector of schools के पद पर पहुंच गए और उसके बाद उन्होंने ये सारी जो नौकरियां हैं ये छोड़कर और अपना पूरा जो टाइम है वो साहित्य सृजन को, मीन साहित्य को लिखने में उन्होंने सारा अपना जो टाइम था वो जुटा दिया। प्रेमचंद ने हिंदी को अनेक उत्कृष्ट उपन्यास, उत्कृष्ट मीन्स बेस्ट हम कह सकते हैं या फिर you know बहुत अच्छे अच्छे उपन्यास तथा कहानियाँ दी हैं। इन्होंने लगभग 300 कहानियाँ लिखी हैं। Okay, so this you have to remember कि उन्होंने 300 कहानियाँ लिखी हैं जो मानसरोवर नाम से आठ भागों में संग्रहित हैं। मतलब जो इन्होंने 300 कहानियाँ लिखी हैं वो आठ भागों में संग्रहित हैं, मीन्स उसके एट पार्ट्स हैं और नाम क्या है? मान सरोवर। इन्होंने कई आदर्शवादी और यथार्थवादी उपन्यास लिखे। 8 अक्टूबर 1936 को इनका देहांत हो गया। इनकी मृत्यु 8 अक्टूबर 1936 में हो गई। Okay, now let's see our story. So The name is बड़े घर की बेटी। सो बेनी माधव सिंह गोरीपुर गांव के ज़मींदार और नंबरदार थे। बेनी माधव सिंह कौन थे? एक गोरीपुर गांव है, हमें यहाँ से पता चल रहा है गोरीपुर गांव है और वहाँ पे बेनी माधव सिंह रहते हैं जो कि ज़मींदार और नंबरदार थे। ठीक है, उसके पिता में किसी समय बड़े धन धान्य से संपन्न थे। बेनी माधव सिंह के जो दादा या फिर हम कह सकते हैं जो पूर्वज थे वो बहुत ज़्यादा you know धनी थे, बहुत ज़्यादा धन धान्य से वो संपन्न थे, मतलब खुश थे, उनके पास इनफ मनी थी। गांव का पक्का तालाब और मंदिर जिसकी अब मरम्मत भी मुश्किल थी, उन्हीं के कीर्ति स्तंभ थे। कीर्ति स्तंभ मीन्स उन्हीं के बनाए हुए थे। तो जो पक्का तालाब है और जो मंदिर है वो जो बेनी माधव सिंह है उसके पूर्वजों ने, उनके दादा वगैरह ने बनवाए थे, जिनका इस टाइम पे रिपेयर करवाना, उनकी मेंटेनेंस करवाना भी मुश्किल हो रखा है। ठीक है, बेनी माधव सिंह अपनी आधी से अधिक संपत्ति वकीलों को भेंट कर चुके थे। मतलब जो बेनी माधव सिंह था वो अपनी जो संपत्ति है, अपना जो पैसा प्रॉपर्टी है वो आधे से भी ज़्यादा, ठीक है, वो वकीलों को भेंट मीन्स गिफ्ट के तौर पर उनको दे चुके थे। उनकी वर्तमान आय एक हज़ार वार्षिक से अधिक ना थी, मतलब कि एक हज़ार एक साल की जो आय थी वो एक हज़ार थी। नाउ ठाकुर साहब के दो बेटे थे। तो जो बेनी माधव सिंह थे उनके दो बेटे थे। बड़े का नाम श्रीखंड सिंह था। उसने बहुत दिनों के परिश्रम और उद्योग, उद्योग मीन्स मेहनत के बाद बीए की डिग्री प्राप्त की थी। अब एक दफ्तर में नौकर था। छोटा लड़का लाल बिहारी सिंह दोहरे बदन का सजीला जवान था, भरा हुआ मुखड़ा, चौड़ी छाती। तो जो बेनी माधव सिंह थे उसके दो बेटे थे। बड़े बेटे का नाम श्रीखंड सिंह था और उसने बहुत ज़्यादा you know परिश्रम, बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद जो बीए की डिग्री है उसको प्राप्त किया था और अब वो एक जो दफ्तर है उसमें नौकर था, ठीक है, नौकरी कर रहा था। और जो छोटा बेटा था उसका नाम लाल बिहारी सिंह था, दोहरे बदन का सजीला जवान था, मीन्स बहुत ज़्यादा हेल्दी था, you know भरा हुआ मुखड़ा था और चौड़ी छाती, मीन्स ये कैरेक्टरिस्टिक्स बता रखे हैं। भैंस का दो सेर ताज़ा दूध वह सवेरे उठकर पी जाता था, मतलब कि दो किलो जो दूध है, ताज़ा दूध है भैंस का, वो सुबह उठ मतलब सुबह के टाइम पे उठ के वो पी जाता था। ठीक है, इससे क्या पता चल रहा है कि जो लाल बिहारी सिंह था वो यंग टाइप का you know लड़का था और बहुत ज़्यादा you know strong भी था, बहुत ज़्यादा कैपेसिटी भी थी, मीन्स ये सारी कैरेक्टरिस्टिक्स लाल बिहारी सिंह को दर्शाती हैं। ओके, श्रीकंठ सिंह की दशा बिल्कुल विपरीत थी। ये अब हमें दिखाएगा कि श्रीकंठ सिंह और लाल बिहारी सिंह कितने अलग थे। श्रीकंठ सिंह की दशा क्या थी? बिल्कुल विपरीत थी, मीन्स वो लाल बिहारी सिंह से बिल्कुल अलग था। इन नेत्रप्रिय गुणों को, नेत्रप्रिय जो ये आँखों को अच्छा लगने वाले जो गुण हैं, जैसे कि हमने लाल बिहारी सिंह के केस में देखा कि भाई दोहरे बदन का सजीला जवान था, तो नेत्र मीन जो आँखों को अच्छी लगती है, नेत्र प्रिय जो ये गुण थे लाल बिहारी के अंदर को बीए इन्हीं दो अक्षरों पर न्यौछावर कर दिया था। तो श्रीखंड सिंह ने क्या किया, जो ये नेत्रप्रिय गुण थे जो कि लाल बिहारी के अंदर थे, उसने बीए की डिग्री को पाने के लिए इन सारे जो हैं you know गुण हैं उनको न्यौछावर कर दिया था, उनको सेक्रीफाइस कर दिया था, क्योंकि बीए जो ये दो शब्द है इसको पाने के लिए उसने बहुत ज़्यादा मेहनत की थी, जिससे कि जो उसकी बॉडी है उसके अंदर इतना पोटेंशियल अब नहीं रहा था। ओके, इन दो अक्षरों ने उनके शरीर को निर्बल मीन्स हम कह सकते हैं थोड़ा सा नॉट स्ट्रॉन्ग टाइप बट थोड़ा सा you know निर्बल और चेहरे को कांतिहीन बना दिया था। मीन्स नॉन वायलेंस उसके चेहरे पे दिख रही थी, जो हमें लाल बिहारी सिंह के केस में दिखती है, you know violence दिखती है हमें, you know एक यंग सा फेस लगता है, एक you know हम कह सकते हैं जो एनर्जी दिखती है, वो जो श्रीखंड सिंह था उसके केस में वो चीज़ एब्सेंट हमें दिखाई देती है। ठीक है, श्रीखंड एक अंग्रेज़ी डिग्री के अधिपति होने पर भी, मीन्स बीए जो है वो एक अंग्रेज़ी डिग्री है, उसके होने के बावजूद पाश्चात्य सामाजिक प्रथाओं के विशेष प्रेमी न थे। मतलब उस श्रीखंड सिंह के पास अंग्रेजी डिग्री थी, पर उसके बाद भी वो जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन है, वेस्टर्न जो कल्चर है, उसके अधिक प्रेमी ना थे, बल्कि वह बहुधा बड़े ज़ोर से उसकी निंदा और तिरस्कार किया करते थे। ना तो वह उसके प्रेमी थे और बल्कि वो क्या करते थे, बहुधा मीन्स बड़े ज़ोर से, ज़ोर शोर से वो क्या करते थे, इसकी निंदा करते थे और इसको तिरस्कार मना किया करते थे। ठीक है, उसकी बहुत ज़्यादा हम कह सकते हैं बेइज्जती करते थे, बहुत ज़्यादा खिल्ली उड़ाते थे। तो दशहरे के दिनों में वह बड़े उत्साह से रामलीला में सम्मिलित होते और स्वयं किसी न किसी पात्र का अभिनय करते थे। तो जो हमारी इंडियन कल्चर है उसको वो प्राथमिकता देते थे, इसके बावजूद कि उन्होंने एक अंग्रेज़ी डिग्री प्राप्त की है। ठीक है, तो वो वेस्टर्न जो कल्चर था उसको नहीं मानते थे, उसकी you know उसका तिरस्कार किया करते थे, बट जो हमारा इंडियन कल्चर है वो उसके विशेष प्रेमी थे। और दशहरे के टाइम जब रामलीला चलती थी तो वो खुद उसके अंदर सम्मिलित होते थे और किसी ना किसी you know पात्र का अभिनय वो प्रस्तुत करते थे। नाउ प्राचीन सभ्यता का गुणगान उनकी प्रकृति का प्रधान अंग था। जो प्राचीन मीन्स जो हमारा ओल्ड कल्चर है इंडिया का, ठीक है, का गुणगान उनकी प्रकृति, उनके स्वभाव का प्रधान अंग था। मतलब कि उनका स्वभाव ही ऐसा था कि वो हर बात में हमारा जो ओल्ड you know culture है उसकी क्या करते थे, तारीफ़ करते रहते थे। सम्मिलित कुटुंब के तो वह एकमात्र उपासक थे।
सम्मिलित कुटुंब मीन्स सम्मिलित परिवार मीन्स जॉइंट फैमिली के वो क्या थे? एकमात्र उपासक। उपासक मीन्स जो आ, आ, उसकी हम कह सकते हैं कि उसकी तारीफ़ करते हों, ठीक है, उसके पक्ष में हो। तो आस पड़ोस में, घर में वो एक एकमात्र ऐसे इंसान थे जो कि you know joint family के पक्ष में थे। आजकल स्त्रियों को कुटुंब में मिलजुल कर रहने की जो अरुचि होती है, तो क्या होता है आजकल जो महिलाएँ हैं उनको क्या चाहिए, अपना न्यूक्लियर फैमिली चाहिए। तो जो ये कह रहे हैं कि आजकल स्त्रियों को कुटुंब परिवार में मिलजुल कर रहने की जो अरुचि है, मीन्स उनकी कोई रुचि नहीं है, कोई इंटरेस्ट नहीं है उन्हें जॉइंट फैमिली में रहने का, उसे वह जाति और देश दोनों के लिए हानिकारक समझते थे। यही कारण था कि गांव की ललनाएं, जो गांव की लेडीज़ थी, उनकी निंदक थी, क्योंकि लेडीज़ क्या चाहती थी कि वो अपनी जॉइंट फैमिली में ना रहकर न्यूक्लियर फैमिली बनाएं। बट जो हमारे श्रीकंठ सिंह थे वो क्या थे, वो कहते थे कि हमें सम्मिलित परिवार में जॉइंट फैमिली के अंदर रहना चाहिए। इसीलिए जो ललनाएँ थी, जो लेडीज़ थी, वो श्रीकंठ सिंह से थोड़ा सा आ, उनकी निंदा करती थी, उनका मतलब थोड़ा अपोजिंग फैक्टर था। तो कोई कोई तो उन्हें अपना शत्रु समझने में भी संकोच ना करती थी, कोई कोई स्त्री ऐसी भी थी जो उन्हें अपना शत्रु भी समझ लेती थी। स्वयं उनकी पत्नी को इस विषय में उनसे विरोध था। जो श्रीखंड की पत्नी थी उसको भी इस विषय में जो श्रीखंड है उससे विरोध था। यह इसलिए नहीं कि उसे अपने सास ससुर, देवर या जेठ आदि से घृणा थी, बल्कि उसका विचार था कि यदि बहुत कुछ सहने पर भी परिवार के साथ निर्वाह न हो सके तो आए दिन की कलह जीवन को नष्ट करने की उपेक्षा अच्छा है कि अपनी खिचड़ी अलग पकाई जाए। तो हमने पढ़ा कि जो श्रीखंड की पत्नी थी वो भी श्रीखंड के खिलाफ थी इस टॉपिक पे, और वो कहती थी कि भाई अगर आपकी बहुत सारी चीज़ें, मतलब आपने बहुत ट्राई किया जॉइंट फैमिली में रहने का, बट फिर भी अगर निर्वाह ना हो रहा है, मीन्स गुजारा नहीं हो रहा है, तो रोज़ रोज़ की you know कहा सुनी से बढ़िया है कि हम जो अपनी खिचड़ी है, मीन्स अपना जो घर है वो अलग बसाया जाए, हम you know nuclear family में अ, रहना स्टार्ट करते हैं। आनंदी एक बड़े उच्च कुल की लड़की थी। आनंदी कौन थी? श्रीखंड की वाइफ, और वो बहुत ही उच्च कुल की लड़की थी। उसके बाप एक छोटी सी रियासत के तालुकेदार थे। ओके, अब यहाँ पे तालुकेदार का मतलब क्या है? बड़े ज़मींदार थे। तो आनंदी एक उच्च कुल की लड़की थी और आनंदी के जो पिताजी थे वो एक छोटी सी जो रियासत है, प्रॉपर्टी है, उसके बड़े से ज़मींदार थे। विशाल भवन, एक हाथी, तीन कुत्ते, झाड़ फानूस, ऑनरेरी मजिस्ट्रेटी और ऋण, जो एक प्रतिष्ठित तालुकेदार के योग्य पदार्थ हैं, सभी यहाँ विद्यमान थे।
तो ये क्या है, जो विशाल से लेकर ये विद्यमान थे, यहाँ तक क्या है, आनंदी का जो मायका है उसको डिस्क्राइब किया गया है। आनंदी के जो पिता हैं उनके घर को डिस्क्राइब किया हुआ है कि विशाल भवन, बड़ा सा घर था, हाथी थे, तीन कुत्ते थे, ऑनरेरी मजिस्ट्री और क्या था, जो ऋण, ऋण उस टाइम पे क्या होता था, ऋण एक you know हम कह सकते हैं ज़मींदार जो होता था, है ना, बहुत सारे वो ऋण देते थे। तो ये क्या थी, निशानी थी, ठीक है। ऋण जो था उस टाइम पे निशानी थी तालुकेदार होने की, जो एक प्रतिष्ठित तालुकेदार के योग्य पदार्थ थे, मीन्स ज़रूरी होते थे, ठीक है, माने जाते थे, प्रतिष्ठित होते थे इन्हीं पदार्थों को लेकर। सभी यहाँ विद्यमान थे। नाम था भूप सिंह। तो आनंदी के पिता का क्या नाम था, भूप सिंह। ऑल कंक्लूजन निकालें तो आनंदी के जो पिता थे वो बहुत ज़्यादा अमीर थे, वो तालुकेदार थे और उन्हों उनके सिर के ऊपर बहुत ज़्यादा ऋण था। ये बात हमें याद रखनी है। और ये भी याद रखनी है कि जो आनंदी जहाँ पे पहले रहती थी अपने पिता के घर पे, वो बहुत ज़्यादा बड़ा घर था और मीन्स ऑल फैसिलिटीज़ थी और बहुत अच्छे से वो रहती थी। ना बड़े उदार चित्त और प्रतिभाशाली पुरुष थे, बड़े उदार दिल के और बहुत ज़्यादा प्रतिभाशाली वो पुरुष थे। पर दुर्भाग्य से लड़का एक भी ना था, बट उनका कोई लड़का नहीं था और आनंदी चौथी लड़की थी। वह अपनी सब बहनों से अधिक रूपवती और गुणवती थी। सो, जो भूप सिंह था उसका कोई लड़का नहीं था, बल्कि चार लड़कियां थी और आनंदी सबसे छोटी थी। और वो क्या थी, अपनी बहनों में सबसे रूपवती, सबसे सुंदर और गुणवती थी, ठीक है। इससे ठाकुर भूप सिंह उसे बहुत प्यार करते थे। सुंदर संतान को कदाचित उसके माता पिता भी अधिक चाहते हैं। ठाकुर साहब बड़े धर्म संकट में थे। धर्म संकट मीन्स बहुत ज़्यादा डिलेमा में थे, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में थे कि आनंदी का विवाह कहाँ करें। ना तो यही चाहते थे कि ऋण का बोझ बढ़े और ना यही स्वीकार था कि उसे अपने को भाग्यहीन समझना पड़े। ना तो वो ये चाहते थे कि हम बहुत ज़्यादा उच्च कुल में उसकी शादी करें और हमारा और जो ऋण है, क्योंकि अगर उच्च कुल में करेंगे तो खर्चा भी ज़्यादा होगा और फिर ऋण भी ज़्यादा बढ़ेगा। तो ना वो यही चाहते थे कि ऋण बढ़े और ना ही ये चाहते थे कि भाई जो आनंदी है वो अपने को वहाँ पे जाके भाग्यहीन समझे, ठीक है। कि दो केसेस हो सकते हैं, एक तो हम बहुत you know बड़े घर में शादी करते हैं, एक हम बहुत छोटे कुल में शादी करते हैं। तो अगर बड़े में करेंगे तो क्या होगा, ऋण बढ़ेगा, और छोटे में करेंगे तो आनंदी अपने आप को भाग्यहीन समझेगी। एक दिन श्रीखंड सिंह उनके पास किसी चंदे का रुपया मांगने गए। तो श्रीखंड सिंह क्या अब बता रहे हैं कि जो श्रीखंड सिंह और आनंदी है उनकी शादी कैसे हुई। तो एक बार क्या हुआ, जो श्रीखंड सिंह थे वो उनके पास मीन्स भूप सिंह के पास चंदे का रुपया मांगने गए। भूप सिंह उनके स्वभाव पर रीझ गए और धूमधाम से श्रीखंड सिंह का आनंदी के साथ विवाह हो गया। तो भूप सिंह को जो श्रीखंड सिंह है उनका स्वभाव बहुत अच्छा लगा और उन्होंने अपनी जो लड़की आनंदी है उसकी शादी श्रीखंड सिंह से बड़े you know अच्छे से कर दी।
नाउ आनंदी अपने नए घर में आई तो यहाँ रंग ढंग कुछ और देखा। मतलब कि आनंदी जब श्रीखंड के साथ रहने आई तो उस टाइम पे जो you know रंग ढंग मीन्स कुछ और ही नज़ारा था वहाँ का। जिस टीम टाम टीम टाम मीन्स बनाब श्रृंगार, जिस श्रृंगार की उसे बचपन से ही आदत पड़ी हुई थी, मतलब इतना बड़ा घर था और डेकोरेशंस वगैरह थी, तो जिस श्रृंगार की उसे बचपन से ही आदत पड़ गई थी वह यहाँ ना मात्र को भी न थी। मतलब कि श्रीखंड के घर पे वो ना मात्र मीन्स थोड़ी सी भी न थी। हाथी घोड़ों का कहना ही क्या, कोई सजी हुई सुंदर बहली तक ना थी। तो आ, ये कह रहे हैं कि हाथी घोड़ों की तो दूर बात है, कोई अच्छी सी सुंदर सी उसके पास दोस्त या कुछ भी नहीं था, मतलब कि ठीक है। रेशमी स्लीपर साथ लाई थी, पर यहाँ बाग कहाँ जहाँ वह सैर करती। तो उसके घर पे क्या थे, बाग भी थे, you know garden भी थे, तो वो रेशमी चप स्लीपर जो हैं, ठीक है, जो चप्पलें हैं वो अपने साथ लाई थी ताकि वो बाग में घूम सके, बट वहाँ पे बाग भी नहीं था सैर करने के लिए। ओके, मकान में खिड़कियाँ तक न थी, न ज़मीन पर फर्श, न दीवार पर तस्वीरें। तो मकान में न खिड़कियाँ थी, न ज़मीन पर फर्श था, ठीक है, और न दीवार पर तस्वीरें लगी हुई थी। वह एक सीधा साधा देहाती गृहस्थ का मकान था। वो क्या था, एक सीधा साधा गांव में एक गृहस्थ का मकान था। किंतु आनंदी ने थोड़े दिनों में ही अपने आप को उस नई परिस्थिति के ऐसा अनुकूल बना लिया मानो विलास के समान कभी देखे ही ना हो। बट अब हमें यहाँ पे दिख रहा है कि जो आनंदी है उसने कॉम्प्रोमाइज़ किया, उसने अपने आप को वहाँ पे ऐसा सेटल किया कि you know ऐसा लगता था कि भाई आनंदी ने जो ये लोभ विलास है, जो इतने सारी you know हम श्रृंगार वगैरह है, ये उसने कभी देखा ही ना हो, इस तरीके से उसने अपने आप को वहाँ पे सेटल कर लिया था। ठीक है, एक दिन दोपहर के समय लाल बिहारी सिंह दो चिड़िया लिए हुए आया और भावत से बोला। तो एक दिन you know दोपहर का टाइम था और लाल बिहारी सिंह दो चिड़िया लाया और भावज, भावज मीन्स भाभी से बोला, जल्दी से पका दो, मुझे भूख लगी है। ठीक है, आनंदी भोजन बनाकर उसकी राह देख रही थी। मीन्स आनंदी जो है वो उसके लिए भोजन पहले बना चुकी थी और उसकी राह देख रही थी कि कब लाल बिहारी आए और वो उसको भोजन परोसे। बट लाल बिहारी था वो अपने लिए अलग ही पकवान लाया था और अब वो अपनी भावज जो भाभी जी हैं उनसे कह रहा था कि ये जो मुर्गियां हैं इनको, सॉरी चिड़िया जो हैं उनको पका दीजिए। अब वह नया व्यंजन बनाने बैठी। हांडी में देखा तो घी पाँव भर से अधिक ना था। पाँव भर से अधिक ना था मीन्स बहुत थोड़ा घी था। ओके, अब वह नया व्यंजन सॉरी बड़े घर की बेटी किफ़ायत क्या जाने, किफ़ायत का मतलब क्या, बचत।
क्योंकि बड़े बड़े घरों में क्या होता है भाई बचत जो होती है वो नहीं सीख पाते हम और यहाँ पे इस टाइम पे बचत की बहुत ज़्यादा हमें इम्पोर्टेंस दिखाई देगी कि हमें बचाना चाहिए, ठीक है। जो बड़े घर में होता है वो क्या होता है, वो बचत नहीं जानते हैं, वो अब हम आगे देखेंगे कि you know ये सारा मतलब क्या है इस चीज़ का, ठीक है। उसने सब घी मांस में डाल दिया। तो वो पहले ही दाल बना चुकी थी, व्यंजन बना चुकी थी, हमें पता है। तो और वो लाल बिहारी की वेट कर रही थी, बट लाल बिहारी जब दो चिड़िया लाया और बनाने को कहा तो जो भाभी थी, जो आनंदी थी, उसने सारा जो घी था वो किफ़ायत तो जानती नहीं, वो चाहती तो वो थोड़ा सा किसमें डाल देती, मांस में डाल देती और थोड़ा सा दाल में डाल देती, पर पर उसे बचत का ना पता, बचत का नहीं पता था, इसलिए उसने सारा जो घी था वो मांस के अंदर डाल दिया और जो दाल थी उसके लिए घी ना था, ठीक है। उसने सब घी मांस में डाल दिया। लाल बिहारी खाने बैठा तो दाल में घी ना था। बोला दाल में घी क्यों नहीं छोड़ा? तो क्या बोला वो कि दाल में घी क्यों नहीं है? आनंदी ने कहा घी सब मांस में पड़ गया। लाल बिहारी जोर से बोला अभी परसों घी आया है, इतनी जल्दी उठ गया? तो लाल बिहारी तो बोला कि भाई परसों ही तो आया था घी, अभी से पहले ख़त्म कर दिया। तो अभी लाल बिहारी जब तक आनंदी नहीं आई थी तो पहले क्या केस था, वो बचत कर करके उसको बहुत दिन तक चला पाते थे, है ना। बट आनंदी जब खाना बनाने लगी, वो उनके घर में आई, तो उसको बचत का नहीं पता था, वो हर चीज़ में क्या लार्ज अमाउंट में घी डालती थी, इसीलिए क्या था तीन दिन में ही जो घी घी है वो ख़त्म हो जाता था, ठीक है। तो यही केस लाल बिहारी बोल रहा है कि अभी परसों घी आया है, इतनी जल्दी उठ गया, उठ गया मीन्स ख़त्म हो गया। आनंदी ने उत्तर दिया आज तो कुछ पाव भर रहा होगा, वैसा मैंने मांस में डाल दिया। आनंदी ने अच्छे से उत्तर दिया कि भैया आज थोड़ा सा था और वो मैंने मांस में डाल दिया। जिस तरह सूखी लकड़ी जल्दी से जल जाती है, है ना, गीली लकड़ी को टाइम लगता है, बट जो सूखी लकड़ी होती है, ठीक है, वो जल्दी से you know जल जाती है। उसी तरह क्षुधा से बावला, क्षुधा मीन्स भूख से बावला मनुष्य जरा जरा सी बात पर तिनक जाता है। और यहाँ पे लाल बिहारी भूखा था तो वो भी छोटी छोटी बातों पे गुस्सा होए जा रहा था। लाल बिहारी को भावज की यह ठिठाई बहुत बुरी मालूम हुई। तिनक कर बोला मैके में तो जैसे घी की नदी बहती हो, है ना। तो वो तिनक कर मीन्स वो भूख से पहले परेशान था और जब उसने you know एक रिस्पॉन्स देखा अपनी भाभी की कि वो मेरे को सामने से बोल रही है, तो उसने क्या बोला कि भाई जैसे तेरे मैके में तो घी की नदी बहती है ना। स्त्री गालियाँ सह सकती हैं, मार भी सह सकती हैं, पर उससे मायके उससे मायके की निंदा नहीं सही जाती। तो जो स्त्री है उसका क्या स्वभाव होता है, वो हर चीज़ you know आप उसको मारो, आप उसको गाली दो, वो हर चीज़ सहन कर सकते हैं, बट अगर आप उसके मायके के बारे में निंदा कर रहे हो, अप्रशंसा कर रहे हो, तो वह यह चीज़ नहीं सह सकती। आनंदी मुंह फेर कर बोली, हाथी मरा भी तो नौ लाख का, वहाँ इतना घी तो नित्य नाई कहार खा जाते हैं। हाथी मरा भी तो नौ लाख का, ये क्या है, जो आनंदी है उसने एक प्रोवर्ब यूज़ किया है और इसका मतलब क्या है कि भाई जो घी, घी है ना वहाँ का, जो वहाँ पे घी है, जितना घी तुम्हारे घर पे है उतना तो हमारे घर पे जो नाई कवारे में जो नौकर चाकर हैं वो खा जाते हैं, ठीक है। फिर लाल बिहारी जल गया इस बात से, थाली उठाकर पटक दी और बोला, जी चाहता है जीभ खींच लूँ, ठीक है। लाल बिहारी बहुत गुस्से में हो गया, आनंदी को भी क्रोध आ गया, मुंह लाल हो उठा, बोली वह होते तो आज इसका मज़ा इसका मज़ा चखा देते, ठीक है। तो अभी जो है लाल बिहारी कहता कि भाई मैं तेरी जीभ खींच लूँगा, तू ऐसे बोलती है, ठीक है। तो आनंदी को भी गुस्सा आता है, वो कहती कि अगर श्रीखंड जी होते तो आपको यहीं पे मज़ा चखा देते, ठीक है। अब अनपढ़ उज्जड़ लाल बिहारी से ना रहा गया, खड़ाऊ उठाकर आनंदी की ओर जोर से फेंकी और बोला, जिसके गुमान में जिसके घमंड पर फूली हुई हो उसे भी देखूंगा और तुम्हें भी, ठीक है। तो यहाँ पे अज्ञानता का पता चल रहा है कि लाल बिहारी you know कुछ सोच समझ के नहीं बोल रहा है, गुस्से में बोल रहा है और बहुत गलत बोल रहा है, है ना। खड़ाऊ का मतलब क्या है, लकड़ी की बनी खुली खूंटीदार पादुका, मतलब कोई नुकीली चीज़ थी, ठीक है, मारने के लिए थी, तो वो खड़ाऊ उठाता है और आनंदी की ओर जोर से फेंक देता है। और फिर क्या कहता है गुस्से में कि जिसके गुमान मीन्स जो तुम श्रीखंड के घमंड पर फूली हुई हो, मीन्स जो तुम्हारे अंदर घमंड है कि भाई श्रीखंड मुझे कुछ कहेगा, उसको कह रहा है कि श्रीखंड को भी मैं देख लूँगा, ठीक है। आनंदी ने हाथ से खड़ाऊ रोकी, तो जो जब लाल बिहारी ने उसकी तरफ मारा तो वो उसके सिर पर लग जाती, बट आनंदी ने क्या किया, उस खड़ाऊ को अपने हाथ से रोका और सिर बच गया, पर उंगली में काफ़ी चोट आई। क्रोध के मारे हवा से हिलते हुए पत्ते की भांति कांपती हुई अपने कमरे में आकर खड़ी हो गई। स्त्री को पति के बल और पुरुषत्व का घमंड होता है। आनंदी खून का घूंट पीकर रह गई, ठीक है। तो उस टाइम पे क्या हुआ, वो उसे बहुत क्रोध आया, बट उस टाइम तक लाल बिहारी जा चुका था। वो हवा जैसे हवा में पत्ता हिलता उसके भांति वो कांप रही थी और वो अपने कमरे में आकर खड़ी हो गई, ठीक है। और जो स्त्री होती है उसका अपने जो पति है, उसके जो पुरुषत्व है, उसका जो बल है, you know उसकी जो शक्ति है, उसे बहुत ज़्यादा घमंड होता है। आनंदी खून का घूंट पी कर रह गई, मीन्स वो उस टाइम तक जब तक उसका पति नहीं आया वो क्या रही, शांत रही, उसने और ज़्यादा कुछ नहीं किया, ओके। श्रीकंठ सिंह शनिवार को घर आया करते थे, तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि श्रीकंठ सिंह घर कब आया करते थे, तो वो शनिवार को घर आया करते थे। बृहस्पति सॉरी बृहस्पतिवार को यह घटना घटी थी। बृहस्पतिवार means Wednesday. So Shrikhand Singh Saturday को आया करते थे और जो ये घटना थी ये वेडनेसडे को घटी थी। दो दिन तक आनंदी कोप भवन में रही, ना कुछ खाया ना कुछ पिया। कोप भवन मीन्स अपने जो कमरा था उसके अंदर रही और ना उसने कुछ खाया और ना कुछ पिया, बस श्रीखंड की बाट देखती रही। बाट मीन्स उसकी वेट करती रही। अंत में शनिवार को वह नियम अनुसार संध्या समय घर आए। संध्या मीन्स रात के टाइम, और बाहर बैठकर कुछ इधर उधर की बातें, कुछ देश काल संबंधी समाचार तथा कुछ नए मुकदमे आदि की चर्चा करने लगे। ठीक है, तो जब भी श्रीकंठ सिंह आया करते थे तो वो बड़ों में बैठ कर, ठीक है, बड़े लोगों में बैठ के ऐसी बातें किया करते थे। तो आज भी वही नियम अनुसार वही कर रहे थे। यह वार्तालाप दस बजे रात रात तक होती रही। तो दस बजे तक वो ऐसे ही बातें करते रहे। गांव के भद्र पुरुष मीन्स अच्छे जो लोग थे को इन बातों में ऐसा आनंद मिलता था कि खाने पीने की भी सूध ना रहती थी। सूध मीन्स उनको इतना भी होश नहीं रहता था कि भाई हमें खाना पीना भी खाना है, और वो दस बजे तक ऐसे ही बैठे रहते थे क्योंकि उन्हें जो श्रीखंड है उसकी बातें अट्रैक्टिव लगती थी, उसमें मज़ा आता था। श्रीखंड सिंह को पिंड छुड़ाना, पिंड छुड़ाना मीन्स अपना पीछा छुड़ाना मुश्किल हो जाता था। ये दो तीन घंटे आनंदी के बड़े कष्ट से काटे, क्योंकि श्रीखंड उसके सामने था बट वो उसे कुछ कह नहीं सकती थी, है ना। किसी तरह भोजन का समय आया, पंचायत उठ गई। पंचायत उठ गई मतलब जो वहाँ पे लोग बैठे हुए थे वो उठ गए। एकांत हुआ तो लाल बिहारी ने कहा, तो जब सारे चले गए तो लाल बिहारी आया श्रीखंड के पास और बोला, भैया आप ज़रा भाभी को समझा दीजिएगा कि मुंह संभाल कर बातचीत किया करे, नहीं तो एक दिन अनर्थ हो जाएगा, है ना। अब बैनी माधव सिंह ने बेटे की ओर से साक्षी दी कि भाई बैनी माधव सिंह ने भी लाल बिहारी का साथ दिया। हाँ, बहू बेटियों का यह स्वभाव अच्छा नहीं कि मर्दों के मुंह लगे, ठीक है। अब लाल बिहारी बोला, वह बड़े घर की बेटी है तो हम भी कोई कुर्मी का हार नहीं है, ठीक है। मतलब हम भी, लाल बिहारी बोला कि भाई अगर वो बड़े घर की बेटी है तो हम भी कोई छोटी मोटी जात, मतलब कि यहाँ पे जाति को बीच में लाया जा रहा है कि भाई हम भी कोई नीचे कुल के इंसान नहीं हैं। श्रीखंड ने चिंतित स्वर से पूछा, आखिर बात क्या है। अब श्रीखंड तो परेशान हो गया कि भाई ऐसा क्या हुआ है, तो वो चिंतित स्वर से पूछता है कि भाई बात तो बताओ हुआ क्या है। लाल बिहारी ने कहा, कुछ भी नहीं, यूं ही आप ही आप उलझ पड़ी, मैके के सामने हम लोगों को कुछ समझती ही नहीं। अब अगर हम ध्यान से पढ़ें तो स्टार्टिंग में मायके की जो बात है वो किसने की थी, वो बात लाल बिहारी ने स्टार्ट की थी, है ना। अभी यहाँ पे लाल बिहारी खुद क्या कह रहा है कि अपने आप ही वो मुझसे उलझ गई और अपने मायके के सामने तो वो किसी को समझती ही नहीं है। तो श्रीकंठ खा पी कर आनंदी के पास गए, वो खाना खाकर आनंदी के पास गए। वह भरी बैठी थी, भरी बैठी थी मीन्स वो सारी चीज़ों से बताना चाहती थी, जो भी चीज़ें उसके साथ हुई हैं वो अपने अंदर उसको समेट कर रखे हुए थी और बैठी हुई थी। ये हज़रत भी कुछ तीखे थे। आनंदी ने पूछा, चित्त तो प्रसन्न है? अब आनंदी आते ही बोलती है कि चित्त मीन्स मन तो प्रसन्न होगा आपका। श्रीकंठ सिंह बोले, बहुत प्रसन्न है, पर तुमने आजकल घर में क्या, यह क्या उपद्रव मचा रखा है? उपद्रव मीन्स क्या उत्पात, उद्यम, क्या उद्यम मचा रखा है, ठीक है। आनंदी की त्योरी चढ़ गई। त्योरी मीन्स आनंदी को क्रोध आ गया कि भाई ये तो मेरे को ही बोल रहा है, मैं इसके दो दिन से वेट कर रही हूँ, मेरी कोई गलती नहीं है, फिर भी मेरे को इसको कुछ बताना था, बट श्रीकंठ सिंह खुद ही मुझे डांट रहे हैं। तो आनंदी को इस बात पर गुस्सा आता है। झुंझुलाहट के मारे बदन में ज्वाला से दहक उठी, बोली, जिसने तुमसे यह आग लगाई है उसे पाऊँ तो मुंह झुलस दूँ। समझ में आ रहा है ये? अब क्या है, आनंदी को गुस्सा आ रहा है, वो कह रही है कि जिसने तुम्हें ये कहा है ना कि मैं मैंने घर में उपद्रव मचा रखा है, अगर वो मुझे मिले उसे पाऊँ, मीन्स अगर मुझे मिले तो मैं उसका मुंह झुलस दूँ, मतलब मैं उसके मुंह पे मार दूँ या मतलब कुछ ऐसा टाइप, ठीक है। इतनी गर्म क्यों होती हो, बात तो कहो। तो श्रीकंठ कहता है कि भाई अभी इतनी गर्म क्यों हो रही हो, इतने गुस्से में क्यों हो रही हो, तुम पहले मेरे को बात बताओ। तो क्या कहूँ, यह मेरे भाग्य का फेर है, नहीं तो एक गवारा छोकरा जिसको चपरासीगिरी करने का भी शगर नहीं, शगर नहीं मीन्स लियाकत नहीं। अब वो क्या कह रही है कि मेरा तो भाग्य का फेर है कि भाई एक गवारा सा, अभी लाल बिहारी को कह रही है कि एक गवारा लड़का जिसको चपरासी की नौकरी भी नहीं मिल सकती, वो उसके भी लायक नहीं है, मुझे खड़ाऊ से मारकर यो करता, ठीक है। अब समझ रहे हो इस बात को? सब हाल साफ साफ कहो तो मालूम हो, मुझे तो कुछ भी पता नहीं। अब श्रीकंठ कहता है कि मेरे को कुछ नहीं पता, अगर साफ साफ बताओ तो मेरे को मालूम पड़ेगा। तो अभी आ, सारा वो डिक्टेट करती है, परसों तुम्हारे लाडले भाई ने मुझसे मांस पकाने को कहा, घी हांडी में पाव भर से अधिक ना था, वह सब मैंने मांस में डाल दिया। जब खाने बैठा तो कहने लगा दाल में घी क्यों नहीं है। बस इतनी आ, इसी पर वह मेरे मायके को भी भला बुरा कहने लगा। मुझसे रहा ना गया, मैंने कहा कि वहाँ इतना घी तो नाई कहार खा जाते हैं और किसी को जान भी नहीं पड़ता। बस इतनी सी बात पर उस अन्यायी ने मुझ पर खड़ाऊ फेंक मारी। यदि हाथ से ना रोक लेती तो सिर फट जाता। उसी से पूछो मैंने जो कुछ कहा वह सच है या झूठ। ये सारी बात आनंदी ने डिक्टेट की है पूरी स्टोरी। श्रीकंठ की आंखें लाल हो गई, बोले यहाँ तक हो गया उस छोकरे का साहस, मतलब जो लाल बिहारी है उसका जो साहस है, इतना करेज हो गया उसके अंदर। आनंदी स्त्रियों के स्वभाव अनुसार रोने लगे क्योंकि आंसू उनकी पलकों पर रहते हैं, ठीक है। श्रीकंठ धैर्यवान और शांत पुरुष थे।
थे का क्यों प्रयोग किया गया? क्योंकि अब वो बहुत गुस्से में हैं। तो श्रीकंठ धैर्यवान थे और शांत पुरुष थे। उन्हें कदाचित ही क्रोध आता था। कदाचित मीन्स उन्हें कभी कभी क्रोध आता था, पर स्त्रियों के आंसू पुरुषों की क्रोध अग्नि भड़काने में घी का काम करते हैं। मतलब उसको और गुस्सा आता है जब वो आनंदी के जो आंसू है वो देखता है। रात भर करवट बदलते रहे। उद्विग्नता के कारण पलक तक नहीं झपकी। मतलब कि उद्व इसका मतलब है परेशानी या फिर चिंता के कारण उनकी पलक तक नहीं झपकी और वो कुछ सोचते ही रहे और नींद भी नहीं आई। प्रातःकाल अपने बाप के पास जाकर बोले, दादा, अब इस घर में मेरा निर्वहन न होगा। मतलब अब इस घर में मेरा गुजारा नहीं होगा, मैं यहाँ पे नहीं रहूँगा। ठीक है? इस तरह की विद्रोहपूर्ण बातें कहने पर श्रीकंठ सिंह ने कितनी ही बार अपने मित्रों को आड़े हाथों लिया था। मतलब ये वही श्रीकंठ है जब इसने अगर you know Shrikanth के पास पहले जब उसके दोस्त आकर कहते थे कि भाई हमें अलग होना है, हमारा हमारे घर पे निर्वाह नहीं हो रहा है तो श्रीकंठ ने इतनों को आड़े हाथों लिया है, इतनों को बरा बुला सॉरी भरा बुला सुनाया है, क्योंकि जो श्रीकंठ सिंह था वो इस चीज़ों के अगेंस्ट था कि भाई न्यूक्लियर फैमिली नहीं होनी चाहिए। बट इस टाइम पे इस केस में वो श्रीकंठ सिंह खुद कह रहा है कि भाई मेरा यहाँ पे निर्वाह नहीं होगा, मेरे को यहाँ से, यहाँ पे मेरे को नहीं रहना है। परंतु दुर्भाग्यवश आज उन्हें स्वयं वे ही बातें अपने मुंह से कहनी पड़ी। दूसरों को उपदेश देना भी कितना सहज है। अब हमें यहाँ से क्या मिलता है कि भाई दूसरों को कहना आसान है, बट खुद करना वो चीज़ फिर हमें पता चलती है। ठीक है, हम दूसरों को तो कुछ भी कह देते हैं बट हम उस चीज़ को खुद फॉलो नहीं करते हैं। बेनी माधव सिंह घबरा उठे और बोले, क्यों? श्रीकंठ सिंह बोले, इसलिए कि मुझे भी अपनी प्रतिष्ठा का कुछ ख्याल है। आपके घर में अब अन्याय और हट का, हट मीन्स बल का प्रयोग हो रहा है। जिनको बड़ों का आदर सम्मान करना चाहिए वह उनके सिर चढ़ते हैं। मैं दूसरे का नौकर ठहरा, घर पर रहता नहीं। दूसरे का मीन्स वो नौकरी करता है तो कह, वो कह रहा है कि भाई मैं तो दूसरों का नौकर हूँ और मैं घर पे रहता नहीं। यहाँ मेरे पीछे स्त्रियों पर खड़ाऊ और जूतों की बौछार होती है। कड़ी बात तक ही हो तो चिंता नहीं, कोई एक दो कह ले वहाँ तक मैं सह सकता हूँ। वो कह रहा है कि ठीक है भाई, कोई कड़ी बात हो, कोई बात हो या फिर एक दो कुछ कह लो, वहाँ तक ठीक है, वो सह सकता है, किंतु यह कदापि नहीं हो सकता कि मेरे ऊपर लात घुसे पड़े और मैं मुँह ना खोलूँ। बेनी माधव सिंह कुछ जवाब ना दे सके। श्रीकंठ सिंह सदैव उनका आदर करते थे। किसका? बेनी माधव सिंह का। उन, उनके ऐसे तेवर देकर बूढ़ा अवाक रह गया। केवल इतना ही बोला, बेटा तुम बुद्धिमान होकर ऐसी बातें करते हो। स्त्रियां इसी तरह घर का नाश कर देती हैं, उनको बहुत सिर चढ़ाना अच्छा नहीं। तो बेनी माधव सिंह भी यहाँ पे क्या है, कह रहा है कि अब वो आनंदी का पक्ष अब भी नहीं ले रहा है। वो क्या कह रहा है कि आनंदी, उसका इनडायरेक्ट वे क्या है कि भाई आनंदी जो है वो चाहती है कि अलग हो जाओ, ठीक है।
श्रीखंड श्रीखंड सिंह ने उत्तर दिया, इतना मैं जानता हूँ, आपके आशीर्वाद से मूर्ख नहीं हूँ। आप स्वयं जानते हैं मेरे ही समझाने बुझाने से इसी गाँव में कई घर संभल गए, पर जिस स्त्री की मान प्रतिष्ठा का ईश्वर के दरबार में उत्तरदाता हूँ, उसके प्रति ऐसा घोर अन्याय और पशुवत मीन्स पशु जैसा जो व्यवहार है असहाय है, मतलब वो मैं सहन नहीं कर सकता। आप सच मानिए, मेरे लिए यही कुछ कम नहीं है कि लाल बिहारी को कुछ दंड नहीं दिया। अब बेनी माधव सिंह भी गरमाए, ऐसी बात और ना सुन सके, बोले, लाल बिहारी तुम्हारा भाई है, उसे कभी भूल चूक हो जाए उसके कान पकड़ो, लेकिन बात काट के क्या कहता है अभी अभी श्रीकंठ कहता है, लाल बिहारी को मैं अपना भाई नहीं समझता। बेनी माधव, स्त्री के पीछे मीन्स स्त्री के कारण उसको तुम अपना भाई नहीं समझते? जी नहीं, उसकी क्रूरता और अविवेक के कारण, मीन जो विवेक का मतलब होता है सूझबूझ, और वो कह रहा है कि मैं उसको आनंदी के लिए नहीं अपना भाई मानता, बल्कि जो उसने बिना सूझबूझ के जो काम किया है, जो उसकी क्रूरता है, उसके कारण मैं उसको अपना भाई नहीं मानता। दोनों कुछ देर चुप रहे। ठाकुर साहब लड़के का क्रोध शांत करना चाहते थे, लेकिन यह नहीं स्वीकार करना चाहते थे कि लाल बिहारी ने कोई अनुचित काम किया। वो ये नहीं मानना चाहते थे कि लाल बिहारी ने गलत काम किया है। इसी बीच में गाँव के और कई सज्जन हुक्के चिलम के बहाने वहाँ आ बैठे। कई स्त्रियों ने जब यह सुना कि श्रीकंठ सिंह पत्नी के पीछे पिता से लड़ने पर तैयार हैं, तो उन्हें बड़ा हर्ष हुआ, क्योंकि जितनी भी ललनाएँ थी वो तो वैसे भी श्रीकंठ सिंह के अगेंस्ट थे, और आज श्रीकंठ सिंह खुद ऐसी बात कर रहे हैं तो जो महिलाएँ थी वो बहुत ज़्यादा हर्ष मीन्स खुश थी। दोनों पक्षों की मधुर वाणियाँ सुनने के लिए उनकी आत्माएँ अकुलने लगी। गाँव में कुछ ऐसे कुटिल मनुष्य भी थे जो इस कुल की नीतिपूर्ण गति पर मन ही मन जलते थे। मतलब गाँव में कुछ ऐसे कुटिल, कुछ, कुछ ऐसे नाशी प्रकार के मनुष्य थे जो कि जो एक कुल है इसकी नीतिपूर्ण गति कि भाई वो कैसे आगे बढ़ रहा है, जो अच्छे प्रगति की साइड वो जा रहे हैं, वो मन ही मन उस चीज़ से जलते थे। इन महानुभावों की शुभ कामनाएँ आज पूरी होती दिखाई दी, क्योंकि आज खुद जो श्रीकंठ सिंह है वो इस चीज़ के अगेंस्ट है और वो खुद क्या है इस चीज़ पे लड़ रहा है। और कोई हुक्का पीने और कोई लगान की रसीद दिखाने के बहाने आकर बैठ गया। बेनी माधव सिंह पुराने आदमी थे, इन भावों को ताड़ गए। ताड़ गए मीन्स वो समझ गए कि भाई ये बार बार यहाँ पे क्यों आ रहे हैं, आगे क्यों बैठ रहे हैं। उन्होंने निश्चय किया चाहे कुछ भी क्यों ना हो, इस द्वेषियों को ताली बजाने का का अवसर ना दूँगा। बेनी माधव सिंह तो समझ गए कि भाई ये यहाँ पे मज़ा लेने आ रहे हैं लोग और कुछ नहीं है, ठीक है। तो उन्होंने निश्चय किया भाई चाहे कुछ भी हो लेकिन इन लोगों को मैं ताली बजाने का यहाँ पे मौका नहीं दूँगा, इनको खुश होने का मौका नहीं दूँगा। तुरंत कोमल शब्दों में बोले, सॉफ्टनेस के साथ बोले, बेटा मैं तुमसे बाहर नहीं हूँ, तुम्हारा जी जो चाहे करो, अब तो लड़के से अपराध हो गया। अब वो सॉफ्टनेस से कहता है कि भाई उन्होंने मान लिया कि भाई अब वो श्रीकंठ सिंह से कह रहा है कि हाँ मैं मान गया लाल बिहारी ने भाई अपराध किया है, जो तुम्हारा मन चाहे वो तुम करो। इलाहाबाद का अनुभव रहित झल्लाया हुआ ग्रेजुएट एक बात को ना समझ सका। अब इलाहाबाद का मतलब कि जो <clears throat> उसने ग्रेजुएशन की थी वो इलाहाबाद से की थी, तो अब कह रहे हैं कि जो इलाहाबाद से ग्रेजुएट हुआ श्रीखंड सिंह है वो इस बात को ना समझ सका, ठीक है। ठीक है, उसे डिबेटिंग क्लब में अपनी बात पर अड़ने की आदत थी, इन हथकंडों की उसे क्या खबर, ठीक है। तो वो इस चीज़ को समझ नहीं पाया। वो मतलब हम कहते हैं ना कि एक्सपीरियंस के साथ ही चीज़ें आती हैं, तो वो चाहे कितना भी ग्रेजुएट हो, कितना भी पढ़ा लिखा हो, पर वो इस चीज़ को नहीं समझ पाया। और जो वो you know Beni Madhav Singh है जो कितने बूढ़े हैं, उनके पास इतना एक्सपीरियंस है, वो इस चीज़ को समझ गए। क्योंकि you know जो श्रीखंड था वो डिबेटिंग क्लब में होता था, तो उसको अपनी बात पे अड़ने का क्या था, आदत थी, तो वो इन हथकंडों इन चीज़ों को वो नहीं समझ पाया। बाप ने जिस मतलब से बात पलटी थी वह उसकी समझ में ना आई। बोला, मैं लाल बिहारी के साथ अब इस घर में नहीं रह सकता। बेनी माधव सिंह ने पुचकारा, बेटा बुद्धिमान लोग मूर्खों की बात पर ध्यान नहीं देते, वह बेसमझ लड़का है, उससे जो कुछ भूल हुई तुम बड़े होकर क्षमा करो। श्रीखंड की श्रीखंड सिंह को आवेश आ गया, मीन्स उसे गुस्सा आ गया। बोले, उसकी इस दुष्टता को मैं कदापि नहीं सह सकता। वो कहता है कदापि मीन्स मैं इसको बिल्कुल भी नहीं सहन कर सकता जो भी लाल बिहारी ने किया है। या तो वही घर में रहेगा या मैं ही। आपको यदि वह अधिक प्यारा है तो मुझे विदा कीजिए, मैं अपना भार संभाल लूँगा। यदि मुझे रखना चाहते हैं तो उसे कहिए जहाँ चाहे चला जाए, बस यह मेरा अंतिम निश्चय है। तो वो क्या कहना चाहता था कि या तो इस घर में मैं रहूँगा या फिर लाल बिहारी रहेगा, ठीक है, इनमें से एक ही इंसान इस घर में रह सकता है। लाल बिहारी दरवाजे की चौखट पर चुपचाप खड़ा बड़े भाई की बातें सुन रहा था। वह श्रीखंड के सामने चारपाई पर बैठ जाए, हुक्का पी ले या पान खा ले, बाप का भी वह लिहाज ना करता था जितना बड़े भाई का। ठीक है, तो क्या था कि भाई लाल बिहारी था वो श्रीखंड के सामने चारपाई पर भी नहीं बैठता था, ना हुक्का पीता था ना पान खाता था। मीन्स वो अपने पिता से ज़्यादा अपना जो भाई है उसके लिहाज का, उसका ज़्यादा लिहाज करता था। श्रीखंड का भी उस पर हार्दिक स्नेह था। अपने होश में उन्होंने कभी उसे घुड़का तक ना था, मतलब कि गुस्से से बोला भी नहीं था। जब वे इलाहाबाद से आते तो उसके लिए कोई ना कोई वस्तु अवश्य लाते। मुगदर की जोड़ी उन्होंने ही बनवा दी थी। पिछले साल जब उसने अपने से ढोड़े जवान को नाग पंचमी के दिन दंगल में पछाड़ दिया तो उन्होंने पुलकित होकर अखाड़े में ही जाकर उसे गले से लगा लिया और पाँच रुपए के पैसे लुटाए थे। तो इससे हमें पता चला है कि श्रीखंड बहुत ज़्यादा प्यार करता था अपने छोटे भाई से, ठीक है। वो जब भी इलाहाबाद से आता तो उसके लिए कुछ ना कुछ लाता, ठीक है, मुगदर की जोड़ी ले आता।
बनवा देता उसके लिए, ठीक है। और जोड़े जवान मीन्स जब लाल बिहारी ने अब से डबल जो जवान था मीन्स डबल जो स्ट्रेंथ वाला इंसान था, उसको नाग पंचमी के दिन दंगल मीन्स कुश्ती में हराया था, उस दिन पुलकित मीन्स खुश होकर जो श्रीकंठ था वो अखाड़े में ही जाकर लाल बिहारी से गले मिला और उसके उसको पाँच रुपए दिए, ओके। ऐसे भाई के मुंह से आज ऐसी हृदय विदारक बात सुनकर लाल बिहारी को बड़ी गलानी हुई। गलानी मीन सेल्फ पिटी हुई। वह फूट फूट कर रोने लगा। इसमें संदेह नहीं कि अपने किए पर वह पछता रहा था। तो वो पछता रहा था अपने किए पर। भाई के आने के एक दिन पहले से उसकी छाती धड़कती थी कि देखूं भैया क्या कहते हैं, मैं उनके सम्मुख कैसे जाऊंगा। तो वो लाल बिहारी खुद सोचता था कि भाई उसकी धड़कने लग गई थी, उसका दिल धड़कने लगा था एक दिन पहले से ही जब श्रीखंड घर पे आया, और वो सोचने लगा था कि भाई मैं भाई के सामने कैसे जाऊंगा, उनके सामने कैसे बोलूँगा, उन आ, मेरी आंखें उनके सामने कैसे उठेंगी। उसने समझा था कि भैया मुझे बुलाकर समझा देंगे। इस आशा के विपरीत आज उसने उन्हें कठोरता की मूर्ति बने हुए पाया। वो क्या समझता था कि भाई ठीक है, एक तो मार देंगे ज़्यादा से ज़्यादा मेरे को बुला के, बट अब वो क्या देख रहा है, वो जो है श्रीखंड को एक कठोरता की जो मूर्ति है उसको बनते हुए देख रहा है। वह मूर्ख था, परंतु उसका मन कहता था कि भैया मेरे साथ अन्याय कर रहे हैं। यदि श्रीकंठ सिंह उसे अकेले में बुलाकर दो चार कड़ी बात कह देते, इतना ही नहीं दो चार तमाचे भी लगा देते तो कदाचित उसे इतना दुख ना होता। पर भाई का यह कहना कि अब मैं इसकी सूरत नहीं देखना चाहता, लाल बिहारी से सहा न गया। वह रोता हुआ घर आया। कोठरी में जाकर कपड़े पहने, आंखें पोंछी, जिससे कोई यह ना समझे कि वह रो रहा था। इसके उपरांत मीन्स इसके बाद वह आनंदी के द्वार पर आकर बोला, भाभी भैया ने निश्चय किया है, मीन्स भैया ने डिसीजन लिया है कि मेरे साथ इस घर में न रहेंगे, अब ये मेरा मुंह भी नहीं देखना चाहते, इसलिए मैं जाता हूँ। तो वो आनंदी को कह के जाते हैं कि भैया कि भाभी भैया जो है मेरी शक्ल भी नहीं देखना चाहते और मैं घर से जा रहा हूँ, उन्हें फिर मुंह ना दिखाऊंगा, मुझसे जो कुछ अपराध हुआ उसे क्षमा करना। यह कहते कहते लाल बिहारी का गला भरा है। तो वो अब अपनी भाभी को सॉरी बोल रहा है। जिस समय लाल बिहारी सिर झुकाए आनंदी के द्वार पर खड़ा था, उसी समय श्रीकंठ की आंखें लाल किए बाहर से आए। तो जिस टाइम पे लाल बिहारी you know sorry बोल रहा था, द्वार पे खड़ा होके, ठीक है, गेट पे खड़ा होके वो सॉरी बोल रहा था, चौखट पे खड़ा होके, उसी टाइम पे श्रीकंठ सिंह आ रहे थे कमरे में और वो गुस्से में थे, ठीक है। भाई ने देखा तो घृणा से आंखें फेर ली। श्रीकंठ ने जब उसे देखा तो घृणा हो गई और अपनी आंखें फेर ली और कतरा कर निकल गए, मानो उसकी परछाई से दूर भागना चाहते हैं। आनंदी ने लाल बिहारी की शिकायत की थी, लेकिन अब मन में पछता रही थी। वह स्वभाव से ही दयालु थी, उसे इसका तनिक भी न ध्यान था कि बात इतनी बढ़ जाएगी। वह मन में अपने पति पर झुंझला रही थी कि ये इतने गर्म क्यों होते हैं।
जब उसने लाल बिहारी को दरवाजे पर खड़े यह कहते सुना कि अब मैं जाता हूँ, मुझसे जो कुछ हुआ क्षमा करना, तो उसका रहा सहा क्रोध भी पानी हो गया। वह रोने लगी। मन का मैल धोने के लिए नयन जल से उपयुक्त और कोई वस्तु नहीं है। श्रीखंड को देखकर आनंदी ने कहा, लाल बाहर खड़े बहुत रो रहे हैं। ठीक है, आनंदी अब क्या कह रही है श्रीखंड को कि भाई लाल बिहारी जो है वो बहुत रो रहा है वहाँ पे खड़ा होके। श्रीखंड अभी भी गुस्से में है, कहता तो मैं क्या करूँ। तो अभी आनंदी क्या कहती है, भीतर बुला लो, मेरी जीभ में आग लगे, मैंने कहाँ से झगड़ा उठा। तो वो अपने आप को ही कर्स करे कि भाई मेरी जीभ में ही आग लगे, मेरी वजह से ही झगड़ा हुआ है। श्रीखंड कहता है मैं नहीं बुलाऊंगा। फिर आनंदी कहती है कि पछताओगे, उन्हें बहुत गलानी हो गई है, ऐसा ना हो कि वह चल दे, मीन्स वो यहाँ से चले जाएं। श्रीखंड सिंह ना उठे। इतने में लाल बिहारी ने फिर कहा, भाभी भैया से मेरा प्रणाम कह दो, वह मेरा मुंह नहीं देखना चाहते, इसलिए मैं अपना मुंह उन्हें न दिखाऊंगा। लाल बिहारी इतना कह लौट पड़ा और शीघ्रता मीन्स आराम आराम से दरवाजे की ओर बढ़ा। सो, अंत में आनंदी कमरे से निकली और उसका हाथ पकड़ लिया। आनंदी ने लाल बिहारी का आ, हाथ पकड़ा। लाल बिहारी सॉरी शीघ्रता का मतलब फास्ट तरीके से जल्दी से वो दरवाजे की तरफ पहुंचा और आनंदी ने उसका हाथ पकड़ा। लाल बिहारी ने पीछे मुड़कर देखा और आंखों में आंसू भरकर बोला, मुझे जाने दो। तो आनंदी कहती, कहाँ जा रहे हो? तो लाल बिहारी कहता है, जहाँ कोई मेरा मुंह ना देखे, मैं तुम लोगों के साथ रहने योग्य नहीं हूँ, तुम्हें मेरी सौगंध। अब जो है आनंदी कहती है कि तुम्हें मेरी कसम, अब एक पग मीन्स अब एक कदम भी आगे ना बढ़ना, जब तक मुझे ये ना मालूम हो जाए कि भैया का मन। अब यहाँ पे लाल बिहारी कहता है कि जब तक मुझे ये ना पता चल जाए कि भैया का मन मेरी तरफ से साफ़ हो चुका है, मतलब वो मुझसे गुस्सा नहीं है, तब तक मैं इस घर में कदापि ना रहूँगा। श्रीकंठ सिंह का हृदय भी पिघला। उन्होंने बाहर आकर लाल बिहारी को गले से लगा लिया। अब श्रीखंड भी थोड़ा नॉर्मल हो गया और उसने बाहर आए और वो उसने लाल बिहारी को गले लगा लिया। दोनों भाई खूब फूट फूट कर रोए। लाल बिहारी ने सिसकते हुए कहा, अब कभी मत कहिएगा कि तुम्हारा मुंह ना देखूंगा, इसके सिवा आप जो दंड देंगे मैं सहर्ष मीन्स खुशी होकर स्वीकार खुश होकर स्वीकार कर लूँगा, बट ये मत कहना कि मुझे तुम्हारा जो मुंह है वो नहीं देखना। श्रीखंड के कांपते हुए स्वर में कहा, लल्लू इन बातों को बिल्कुल भूल जाओ, ईश्वर चाहेगा तो फिर ऐसा अवसर ना आएगा। बेनी माधव सिंह बाहर से आ रहे थे। दोनों भाइयों को गले मिलते देखकर आनंद से पुलकित हो गए, मीन्स खुश हो गए और बोल उठे, बड़े घर की बेटियां ऐसी ही होती हैं, बिगड़ता हुआ काम बना लेती हैं। गांव में जिसने यह वृत्तांत सुना, वृत्तांत मीन्स एक किस्सा, एक कहानी सुनी, उसी ने इन शब्दों में आनंदी की उदारता को सराहा। बड़े घर की बेटियां ऐसी ही होती हैं। And this is written by Premchand. So it's really an interesting story. I think you got all the points, all you know, the story is all clear to you.
तो आज हम आज हमने ये स्टोरी पढ़ी और जो भी आपको नेक्स्ट स्टोरी पढ़नी है that you write in the comment section and I will be just making a video on it. So like this video, share it with all your friends. Thank you, bye bye.